हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग आप सभी का मेरे चैनल दा नॉलेज डेट में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो एटामिक एनरजी एजुकेशन सोसाइटी में आ गई है पी जी टी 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 लैबरियरियन प्रैमरी टीचर पी आर्टी के पदो पर वेकंसियां फॉर्म फिल इसके स्टार्ट हो गया है 23 मही से फॉर्म फिल अप स्टार्ट हो गया है 12 जुन तक फॉर्म आपको फिल अप कर लेना है अब यहां पर देखें नॉटिफिकेशन खुला हुआ है कितिनी जगे वेकंसी है यह इसमें बता दिया गया है इसमें सबसे जादा एक कन्फ्यूज चीज नॉटिफिकेशन में यह आई है कि इसमें कहीं पर भी पे लेवल की बात नहीं की गई है देखें यहां पर साफ साफ लिखा गया है कि पे मैट्रिक्स सेंटरल गवर्मेंट के अकॉर्डिंग रहेगा एक्स्टेंट अप्लिकेवर टुदा एडबल एस बट यहां पर कोई भी पे मैट्रिक्स या पे लेवल की जानकारी नहीं दी गई है और पे लेवल के बारे में बिल्कुल भी यहां पर नहीं बताया गया है कोई भी पूरा नॉटिफिकेशन आप नीचे उठा करके पढ़ जाईए आपको यहां पर पे लेवल के बारे में बिल्कुल भी जानकरी नहीं मिलेगी मै आपको यहीं जानकारी देने जारा हूँ वीडियो में कि इसमें कितनी सद्थि मिलेगी और इसमें हम सबसे पहले हम यहां पर होम पर बैक यहां पर देख लेटे कि इसनों प्रकार की तीनों की वेकंसी के लिए अलग अलग यहां पर pay level है pay matrix तीनों के लिए अलग अलग है और सभी को अलग अलग salary मिलेगी salary कितनी मिलेगी मैं आपको पहले बताता हूँ देखे इससे पहले vacancy आई थी यहां पर वो contract basis थी same vacancy थी PGT की TGT की थी और preparatory teacher की थी तीन प्रकार की vacancy आई थी बट यह यहां पर contract basis की vacancy आई थी यह permanent vacancy नहीं थी यहां पर दीखे साफ साफ लिखा हुआ है contract basis की vacancy थी जिसमें आपका consolidated pay दे रहा था 27,500 और 26,250 PGT के लिए था 27,500 TGT के लिए था 26,050 और PRT के लिए था 21,250 अब यहां पर 220 रुपए per period restricted to maximum 5 periods a day यहां पर 220 रुपए एक period का आपको extra over time मिल रहा था जो की महिने में 5 जिन से ज्यादा नहीं होना चाहिए इसी तरी के TGT का भी था 210 रुपए था और PRT का यहां पर 170 रुपए था यह vacancy थी आपकी contract basis बट अभी जो vacancy आई है यह full time vacancy आई है और full time vacancy में कितनी salary आपको मिल रहे है यह बिल्कुल भी नहीं बताया गया है तो मैंने research किया research करने से मुझे यहां पर कई चीज़े पता चली है देखिए यह data बिल्कुल भी official data नहीं है यह सिर्फ मेरी research basis का data है और यह सिर्फ मैंने research करके ही यह सी चीज़े पता की है यहां पर salary जो post graduate teacher है यानि की PGT है PGT की यहां पर salary आपकी 47600 पर मंद consolidated है यह contract basis salary नहीं यह regular की salary की मैं बात कर रहा हूं कि जो PGT people है उनकी 47600 का consolidated पे रहेगा अधार allowance उनके जो पांच period अगर महने में अगर वह लेंगे तो उनको 220 रुपए पर day का यहां पर consolidated pay मिलेगा अब यहां पर 47600 PGT की मैं बात कर ले रहा हूं अब मैं TGT की बात करता हूं देखे TGT का मैं बता देता हूं कि इससे पहले जो previous year में आई थी उसमें इतना ही pay मिल रहा था उसी के basis पर यह research करके मैं आपको बता रहा हूं कि यहां पर 26250 रुपए TGT का और PGT का जहां तक मैंने बताया आपको 47600 रुपए और जो PRT teachers हैं जो PRT teachers हैं यानि primary teachers और PRT teachers हैं उनका 21250 रुपए का यहां पर pay रहेगा देखे योग्यता भी same मांगी गई थी अभी योग्यता same है सारी चीज़े same है previous notification से इस notification सारी चीज़े same है बस pay level इस notification में नहीं दिया गया है तो जो previous vacancy थी उसी को मैं compare करते हुए बता रहा हूं कि इतनी salary आपकी हो सकती है यह official data बिलकुल नीचे हो सकता है हाला कि यह एक अनुमान है और यह अनुमान लगबग बहुत हक तक सहीं भी रहेगा तो यह वीडियो आपको कैसा लगा है वीडियो पर कमेंट करके हमें जरूर बताएगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए